क्या दोस्तों आपकी दही गाढ़ी गाढ़ी नहीं जमती है? क्या आपकी दही बिल्कुल पानी छोड़ देती है? या फिर आपकी दही जब जमती है तो एकदम पूरी खट्टी हो जाती है और खाने में बिल्कुल स्वाद नहीं रहती है? क्या आपकी दही फट जाती है और उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है? तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, मैं आपको बताऊंगी एकदम डेरी जैसी गाढ़ी दही कैसे जमाना, वो भी बिना फ्रिज के। इतना आसान तरीका मैं बताऊंगी कि हर बार आप इसी तरीके से बनाएंगे, आपको कोई भी झंझट या परेशानी नहीं होगी। दही जमाने में एकदम परफेक्ट दही जमेगी। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा, आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएगी दही जमाने में। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं पूनम। चलिए दही जमाने की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको दूध छान लेना है, मतलब जो भी दूध आए, मतलब पैकेट वाला रहता है तो ठीक है, लेकिन ये मेरा घर का दूध है, ये घर पे मेरे भैंस का दूध है वही है। तो मैं हमेशा दूध को छान लेती हूँ क्योंकि जो भी इसमें कचरा वगैरह रहता है तो वो छन्नी में आ जाता है। सबसे पहला ये काम होता है। नेक्स्ट, अब हमें दूध को गर्म करना है। तो दूध को कितना गर्म हमें करना है वो अपने ऊपर है। मतलब कोई लोग दूध को एकदम आ, लाल दही खाना पसंद करते हैं और कोई लोग सफ़ेद, मतलब मीडियम हमें चाहिए रहेगा जो सबको पसंद आए। तो हम यहाँ पे दही को एकदम आधा कर देते हैं जब भी जमाते हैं तो। लेकिन मैं बताती हूँ, मतलब सबके पास तो भैंस का दूध इतना रहता नहीं, किसी के पास पैकेट वाला भी रहता है। तो क्या करना है, दूध को गर्म करना है कम से कम मीडियम फ्लेम पे 20 से 25 मिनट। मतलब अच्छी दही के लिए इतना गर्म तो हमें करना ही पड़ेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा 20-25 मिनट हमें धीमी आंच पे गर्म करना है। और दूध जब भी हम गर्म करें, इस दूध को हमें बाहर नहीं गिरने देता है। तो दूध अगर बाहर गिर जाता है ना उसकी मलाई, तो दूध का जो पावर रहता है वो आधा हो जाता है। तो दूध हमें ध्यान रखना है कि इसकी मलाई साड़ी है जो उसे नीचे गिरने नहीं देना, इस बात का हमें ख़ास ध्यान रखना है। चाहे हम दही जमाएं या फिर पीने के लिए इस्तेमाल करें, तो दूध को हमें नीचे गिरने कभी नहीं देना है। और इस तरह से दूध को हमेशा गर्म करते रहना है, ध्यान रखना है। आप यहाँ पानी भी रख सकते हैं कटोरी में, जिससे कि आप दूध जब भी ऊपर आए तो उसमें डाल सकते हैं, या फिर कड़छी से इस तरह हिलाते रहें तो दूध गिरेगा नहीं। तो यहाँ पे मैंने 20 से 25 मिनट इसे दूध को गर्म कर लिया है। आप देख सकते हैं दूध थोड़ा हमारा कम हो गया है इस तरह से। तो हम इसे ढक के रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो नेक्स्ट प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं दो तरीके से दही यहाँ पे जमाने वाली, मतलब आपको कुल्हड़ में भी दही जमाना सिखाऊंगी और सादे बर्तन में भी दही जमाऊंगी। तो दोस्तों ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब भी हम दूध गर्म करें उसी बर्तन में हमें जोरन को नहीं डालना है, मतलब उसमें ही दही नहीं जमाना। इससे क्या होता है ना, दही पानी छोड़ देती है। मतलब ये जो बर्तन बड़ा हो या बड़े बर्तन में भी हमें नहीं दही उतना जमाना चाहिए, मतलब जितना हमें दही जमाना है उतना ही बड़ा बर्तन लेना है। और जिस बर्तन में हम दूध गर्म करते हैं उसमें तो बिल्कुल ही नहीं जमाना है, क्योंकि दही पानी छोड़ देती है। आप, मैंने ऐसा कई बार मेरे साथ होता है, लेकिन अब मैं उसमें नहीं जमाती हूँ। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है कि हमें दूसरे बर्तन में ही दही को जमाना है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले कुल्हड़ में आपको जमाना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने इसमें दूध ले लिया है, अब मैं इस दूसरे बर्तन में लूँगी। तो इसमें सारा का सारा मैं दूध ऐड कर दूँगी। तो दही जमाने के लिए दूध हमें मोटा कर लेना रहता है, मतलब अगर हम पतला मतलब दूध अगर ज़्यादा पकाएंगे नहीं तो पतली सी दही जमेगी और वो पानी छोड़ देगी। और दूसरी बात ये रखना है कि हमें दूसरे बर्तन में जमाना है, और ये दोनों कारणों से पानी छोड़ देता है दही। तो हमें इस बात का याद रखना है कि हमें उसी बर्तन में नहीं जमाना है। तो एक ही वीडियो में सारी बातें मैं आपको बता दूंगी। और जो ये बर्तन है ये सारा स्क्रैच करके इसके अंदर डाल देना है। तो ये जो मलाई है ना, ये मलाई ही एकदम शक्कर जैसी मीठी दही आपकी जमाएगी। तो ये सारा का सारा स्क्रैच करके डाल देना है। तो अब बारी आती है इसमें जामन डालने की। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि उंगली इसके अंदर जाना चाहिए, इतना ही गर्म हमें रखना है दूध को। और यहाँ पे मैंने फ्रेश जामन लिया है, यानी कि जोरन हमारे यहाँ कहा जाता है, आपके यहाँ क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा। तो मैं बस एक चम्मच इसके अंदर डालूंगी और मीठा जोरन है, तो ज़्यादा मैंने बासी नहीं रखा है। देखो एक चम्मच से भी मैंने आधा ही चम्मच लिया है, इतना ही जोरन हमें डालना है। एकदम मीठी शक्कर जैसी दही आपकी जमेगी, बिल्कुल भी पानी छोड़ेगी नहीं। तो इसे हमें ढक के रख देना है 10 से 12 घंटे के लिए। गर्मी का मौसम है, आसानी से जम जाएगी। और मैं इसे फ्रिज में नहीं रखूँगी, सादा ऐसे ही रखूँगी। और दूसरी बार यहाँ पे मैंने कुल्हड़ लिया है, तो इसमें एकदम बहुत ही ज़रूरत से बहुत ही कम डालूंगी। आप चम्मच पे देख सकते हैं कितना सा मैंने जोरन लिया है, बिल्कुल इतना ही लेना है, हमें ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो दही हमारी बिल्कुल पानी छोड़ देगी, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा जोरन, खट्टा ज़्यादा हो जाएगा इसके अंदर। और ये देखिए 10 से 12 घंटों के बाद हमारी फ्रेश दही जम के तैयार होगी, एकदम मीठी मीठी सी। तो कुल्हड़ पे देखिए एकदम ऊपर तक आ गई है दही, ऐसा लग रहा है कि आइसक्रीम जमाया है मैंने। तो बिल्कुल मैंने इसे फ्रिज में नहीं रखा है, मैं आपको बताऊंगी कि दूध मैं कहाँ रखती हूँ मेरे घर का सारा। तो चलिए इसे मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए चम्मच पे अब मैं आपको ये उठा के दिखाऊंगी हमारी दही कितनी गाढ़ी, कितनी मलाईदार मोटी सी जमी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से जमाएंगे ना तो परफेक्टली आपकी दही जमेगी। ये देखिए एकदम क्रीमी क्रीमी सी, इतनी मोटी सी। आप पहले बर्तन में देखिए पानी बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है। इस तरीके से जमाएंगे ना तो दही एक नंबर आपकी जमेगी और बहुत सारी तारीफ़ें आप पाएंगे दही जमाने में, आप कहीं भी जमाएंगे तो।
तो चलिए अब हम दूसरा वाला भी दही देख देख लेते हैं। तो ये दही नज़र ही नहीं हटेगी। और तो मिट्टी का बर्तन सभी के पास नहीं होता है, तो चलिए हम सादे बर्तन वाला भी देख लेते हैं। तो आप देखिए, पहले पानी बिल्कुल नहीं, हमारी दही नहीं छोड़ी, ना ही कुल्हड़ में छोड़ी थी, ना ही इस बर्तन में छोड़ी है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए इसका टेक्सचर एकदम मलाईदार गाढ़ी हमारी दही जमी है। मैं आपको इसे काट के दिखाती हूँ। तो ये देखिए पलटा गया इसके अंदर, कितना मस्त ये दही जमा है, बिल्कुल आइसक्रीम की तरह, एकदम शक्कर की तरह ये मीठी दही जमी थी। तो सबको बहुत पसंद आई थी। ये देखिए क्या दही निकल के आई है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप दही जमाइए, ज़रा भी नहीं पानी छोड़ेगी ना ही खट्टी होगी। तो बिल्कुल इसी मेजरमेंट से करेंगे ना, आपकी दही बिल्कुल एक नंबर जम के यहाँ पे तैयार होगी। तो वीडियो फ्रेंड्स आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें।
रोटिया।